आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। शदीद समुद्री तूफान दाना के आज देर रात उड़ीसा के साहिली इलाकों भीतरकनिका और धमरा के दरमियान टकराने के इम्कानात हैं। इसी समुद्री तूफान के सबब उड़ीसा और मगरबी बंगाल के कई अजला में बहुत शदीद बारिश होगी। मगरबी बंगाल और उड़ीसा के साहिली इलाकों से बड़े पैमाने पर लोगों के इनखला का काम जारी है। 200 से ज्यादा रेल और 40 परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ बैन हुकूमती सलाह मशवरे की खातिर आज से भारत का तीन रोजा दौरा करेंगे। भारत तिब्बत सरहदी पुलिस का योम तासीस आज मनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आईडी आईटीबीपी लोगों की हिफाजत के लिए बहादुरी और लगन के लिए जानी जाती है। कुश्ती में भारत के खिलाड़ी विश्वजीत रामचंद्र मोरे ने अल्बानिया में तेईस साल से कम उम्र के खिलाड़ियों की आलमी चैंपियनशिप में कांसे का तमगा जीता है। और ख़वातीन क्रिकेट में भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान एक रोजा मैचों की सीरीज का पहला मैच अहमदाबाद में जारी है। खबरें तफसील से। मशरकी वस्ती खलीज बंगाल में बिना बना शदीद समुद्री तूफान दाना आज रात उड़ीसा के साहिल पर भीतरकनिका और धमरा के दरमियान किसी जगह पहुंच जाएगा। महकमे मौसमियात ने कहा है कि समुद्री तूफान दाना 100 से 120 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाओं के साथ पहुंचने की उम्मीद है। तूफान की शिद्दत कल सुबह तक रहेगी, जिसका इलाके पर बड़े पैमाने पर असर होगा। ये शदीद समुद्री तूफान पारादीप से 210 किलोमीटर और उड़ीसा के साहिली इलाकों धमरा से 240 किलोमीटर दूर और यह खलीज बंगाल में 12 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। उड़ीसा के केंद्रपाड़ा, बालासोर, मयूरभंज, जगत सिंहपुर और भद्रक जिले दाना समुद्री तूफान से बहुत ज्यादा मुतासिर होंगे। इन दिनों में शदीद से बहुत शदीद बारिश होगी, जबकि दीगर रियासत के दीगर नौ अजला में भी इसके असर से तेज बारिश होगी। बीजू पटनायक बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे से भुवनेश्वर के लिए जाने वाली सभी परवाजें आज शाम पांच बजे से कल सुबह नौ बजे तक के लिए मनसूख कर दी गई हैं। साहिली इलाकों के नशेबी इलाकों में रहने वाले लोगों को कसीर मकासिद के लिए बनाए गए मराकिज में मुंतकिल किया जा रहा है। सभी स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियां और कई सरकारी इदारे जुमे तक के लिए बंद कर दिए गए हैं। डॉक्टरों और सरकारी मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं, जबकि मुसाफिर रेलों की बड़ी तादाद मनसूख कर दी गई हैं। मछुआरों के समुद्र में दाखिल होने पर पाबंदी लगा दी गई है।
40 से ज्यादा परवाजें और तकरीबन 200 रेल इस इलाके में अब तक मनसूख की जा चुकी हैं। 24 घंटे काम करने वाले वार रूम्स तैयार किए गए हैं ताकि मशरकी साहिल पर रेल अलर्ट की सूरत में रेल खिदमत को बहाल किया जा सके। आईएमडी ने कहा है कि कल सुबह तक मुत्तसिल झारखंड और शुमाल मशरकी भारत में तेज बारिश होने के इम्कानात हैं। इसी तरह के मौसमी हालात आज जुनूब भारत, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल और केरला में भी बने रहेंगे। उड़ीसा और मगरबी बंगाल के साहिल पर समुद्री तूफान दाना के पेश नज़र भारतीय बहरिया कुदरती आफात से मुतालिक इंसानी इमदाद और बचाव एच ए डी आर की कार्रवाइयाँ शुरू करने की तैयारियां कर रही हैं। वजारत दिफा ने एक बयान में बताया कि इन तैयारियों के हिस्से के तौर पर ज़रूरी कपड़े, पीने के पानी, खाना, दवाओं और हंगामी हालात के लिए ज़रूरी अशिया समेत एच ए डी आर प्लेट्स को उन इलाकों में तैनात किया जा रहा है जिनके सबसे ज्यादा मुतासिर होने के इम्कानात हैं। इसके साथ ज़रूरत पड़ने पर राहत और बचाव के, के लिए सैलाब से बचाव और गोताखोरों की टीमें भी तैयार की जा रही हैं। समुद्र में बचाव कार्रवाइयों की मदद के लिए मशरकी बेड़े के दो जहाज स्टैंड बाई पर रखे गए हैं। वजारत ने मजीद बताया कि भारतीय बहरिया सूरत हाल पर मुसलसल नजर रखे हुए है और हाई अलर्ट पर है। जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्स सातवें बैन हुकूमती मुशावरत आईजीसी में शिरकत के लिए आज आज से भारत के तीन रोजा दौरे पर हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और चांसलर शोल्स कल बैन हुकूमती मुशावरत की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। बैन हुकूमती मुशावरत आईजीसी हुकूमत का एक मजमूई तरीक़ेकार है जिसके तहत दोनों ममालिक के वज़रा अपने अपने मुतल्लिका शोबों के हवाले से तबादले ख्याल करते हैं और उनके नताइज से वज़ीर-ए-आज़म और चांसलर को आगाह करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और जर्मनी के चांसलर इस मौके पर बाहमी बातचीत भी करेंगे जिसमें सिक्योरिटी, दिफाई और इक़्तिसादी तआवुन को वुसअत देने और उभरती हुई व कलीदी टेक्नोलॉजी के शोबे में तआवुन नीज़ ग्रीन और पायदार शराकतदारी पर ख्यालात का तबादला शामिल है। हमारी नामानिगार ने इतला दी है कि दोनों रहनुमा जर्मन कारोबार की अठारहवीं एशिया बहरुल काहिल कॉन्फ्रेंस से भी खिताब करेंगे। आज भारत तिब्बत सरहदी पुलिस आईटीबीपी का योम तासीस मनाया जा रहा है। इस मौके पर अपने पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आईटीबीपी, हिमवीर्स और उनके अहल खाना को मुबारकबाद दी। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब मोदी ने कहा कि दुश्वार गुजार इलाकों और मौसम के सख्त हालात में आईटीबीपी लोगों की हिफाजत के लिए बहादुरी और लगन की अलामत है। उन्होंने कुदरती आफात और इमदादी कार्रवाइयों के दौरान उनकी कोशिशों को सराहा जो लोगों में बेपनाह फ़ख्र का बाइस बनती हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
वज़ीर नरेंद्र मोदी 27 अक्टूबर को आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये माहाना रेडियो प्रोग्राम का 115वां नशरिया होगा। अवाम टोल फ्री नंबर एक आठ सिफर सिफर एक एक सात आठ सिफर सिफर के जरिए प्रोग्राम के लिए अपने ख्यालात और तजावीज़ भी भेज सकते हैं। लोग नरेंद्र मोदी ऐप और माई जी ओपन फोरम के जरिए ऑनलाइन भी अपनी तजावीज़ भेज सकते हैं। आइंदा नशरिये के लिए तजावीज़ इस महीने की 25 तारीख तक मौसूल की जाएंगी। वज़ीर नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि पाली को क्लासिकी ज़बान का दर्जा देने का हुकूमत का फैसला भगवान बुद्ध के ख्यालात पर यकीन रखने वाले अफराद के लिए बेपनाह खुशी का बाइस है। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में वाक़ भारतीय हाई कमीशन की एक सोशल मीडिया पोस्ट का जवाब देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि वो श्रीलंका की राजधानी में पाली बहैसियत क्लासिकी ज़बान के मौजू पर मुनक़िदा एक पैनल मुबाहिसे में हिस्सा लेने वाले मुख्तलिफ मुल्कों के स्कॉलरों और मोंक का शुक्रिया अदा करते हैं। इस पैनल मुबाहिसे का इनकाद सकाफती ताल्लुकात से मुतालिक भारतीय कौंसिल ने किया था। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह आज नई दिल्ली में आजमाइशी बैनुल अक़वामी सेमिनार चाणक्य दिफाई मुज़ाकरात के दूसरे एडिशन का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर मौसूफ भारतीय फौज के आलूदगी से पाक इकदाम एक सिफर और आई ए एक सिफर के डिजिटाइजेशन को लॉन्च करेंगे। मुल्क ने हुकूमत ने मुल्क भर में डाई, डाइमोनियम फॉस्फेट डीएपी की किल्लत से मुतालिक मीडिया की खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा कि ऐसी खबरें भी बेबुनियाद, गुमराहकुन और हकाइक से दूर हैं। एक प्रेस रिलीज में केमिकल्स और खादों की वजारत ने कहा कि डीएपी पर दी जाने वाली सब्सिडी में बिल्कुल भी कमी नहीं की गई है और इसकी ज्यादा से ज्यादा खुर्दा कीमत को कोविड के वक्त से 50 किलोग्राम फी बैग एक हजार तीन सौ पचास रुपये बरकरार रखा है। वजारत ने मजीद कहा कि डीएपी की दस्तयाबी कई जोग्राफियाई और सियासी अवामिल की वजह से कुछ हद तक ज़रूर मुतासिर हुई है। दिल्ली की आबो हवा मुसलसल बहुत खराब जुमरे में बनी हुई है। मरकजी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के मुताबिक आज सुबह दस बजे कौमी राजधानी का हवा का मेयारी इशारिया तीन सौ चौबीस पर था। श्रीलंका में चौदह नवंबर को होने वाले पार्लिमानी इंतखाबात के लिए डाक चुनाव कार्ड्स की तकसीम कल मुल्क भर के जिला सेक्रेटरीट में शुरू हो गई। खवातीन क्रिकेट में आज दोपहर अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और न्यूजीलैंड के दरमियान तीन एक रोजा बैनुल अक़वामी मैचों की सीरीज का पहला मैच खेला जा रहा है। इससे पहले भारत ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। भारतीय टीम ने अब से कुछ देर पहले तक एक विकेट पर 21 रन बना लिए थे।
आखिर में खास खास खबरें एक बार फिर। भारत तिब्बत शदीद समुद्री तूफान दाना के आज देर रात उड़ीसा के साहिली इलाकों भीतरकनिका और धमरा के दरमियान टकराने के इम्कानात हैं। इस समुद्री तूफान के सबब उड़ीसा और मगरबी बंगाल के कई अजला में बहुत शदीद बारिश होगी। मगरबी बंगाल और उड़ीसा के साहिली इलाकों से बड़े पैमाने पर लोगों के इनखला का काम जारी है। जर्मन चांसलर वजीर ओल्फ शोल्स वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ बैन हुकूमती सलाह मशवरे की खातिर आज से भारत का तीन रोजा दौरा करेंगे। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन खत्म हुआ।